हलो दूस्तो आज हम ज सिरीज को एक्सिलेंट करने जा रहे हैं उसका नाम है सी ह Alger की एक अमरिकन टॉमिक बुक का कैरेक्टर है और इसके राइटर है स्टेंडली दोस्तों सीरीज की शुरुआत में हम जिस लड़की को दिख रही है उसका नाम है जैनिफर वॉल्टन जैनिफर वॉल्टन एक स्पीज तयार कर रही होती है जो उसे कोट में जीओरी मेंबर्स के सामने रिपरेजेंट करनी है लास्ता में यही लड़की सी हलक है जो पेशे से एक वकील है केस में मदद करने के लिए उसके दो असिस्टेंट है जिनका नाम है मिक्की और डैनिस वो दोनों से डिसकस करती है कि उसे इस केस को किस तरह से जीटना है तब ही जैनिफर कैमरे की तरफ देखती है ब्रेकिन एफ फोर्ट वर्ल्स और लोगों से बात करती है और ओडियोंस को बताती है कि वो हलक कैसे बनी इसके वारे में बताते हुए ये मूबी हमें कुछ महीने पीछे ले जाती है इसमें जैनिफर बताती है कि वो एक बार अपने कजिन ब्रूस बैनर के साथ रोट्री पर गई थी ब्रूस बैनर हमारे वही पुराने हलक हैं जिन्हें हम बहुत पहले से देखते हैं यहाँ पर हमें एक और बात पता चलती है कि ब्रूस बैनर का हाथ अब ठीक होने लगा है और उन्होंने एक डिवाइस बना ली है जो कि ब्रूस बैनर को उनके हीमन फॉर्म में रखता है अगर ब्रूस बैनर ने यह डिवाइस निकाली तो वो फिर से प्रोफेसर हलक बन जाएगा जब तक यह डिवाइस उसके हाथ में रहेगी तब तक वो हुमेन ही रहेगा यानि इस हलक की पूरी जिंदगी अब सिर्फ इस डिवाइस पर डिपेंड करती है जैनिफर ब्रूस की बातों में काफ़ इंटरेस्ट ले रही होती है बातों ही बातों में वो ब्रूस से पूछती है कि तुम्हारा दोस्स स्टीब रोजर्स यानि कैप्टन अमेरिका क्या अभी भी बर्चिन है यह बातों कर ब्रूस को ज्यादा अच्छा तो नहीं लगता है लेकिन वो फिर भी एक फेक स्माइल देकर जैनिफर से बात करता रहता है इसी दोरान स्पेस से जाकार प्लैनेट का एक स्पेस्शिप इनकी गारी से आकर टकरा जाता है और जैनिफर अपनी गाली पर कंट्रोल खो देती है जिसकी बजह से जटार प्लैनेट से आए स्पेस्शिप और गारी की बुरी करह से टकर हो जाती है और गारी खाई में जाकर घिर जाती है एक्सिडेंट बहुत भयानक होता है इस एकसिडेंट में जैनिफर और बूस दोने को बहुत ज़्यादा चोटाती है और काफी खून भी बैरहा होता है जैनिफर जैसे तैसे खुद को समाल कर बूस की उड़त करने के लिए उसके पास जाती है बूस जैनिफर से कहता है कि बूस से दूर रहे और उसे टचना करे लेकिन जैनिफर उसकी कोई बात नहीं सुनती वो सिर्फ बूस को इस हालत में देखकर उसकी मदद करना चाहती है अब जैसे ही जैनिफर की गल्ती से बूस का कून उसकी चोट के साथ मिल जाता है उसके बाद हमें पता जलता है कि ब्रूस के कून में गामा रेज हैं और इसलिए ब्रूस जैनिफर को अपने से अलग कर रहा था ब्रूस को बहुत ज्याला गुसा आता है और वो बहुत जोर से चिलाने लगता है उस स्पेस्शिप को देखने के बाद बूस के गुच्से के बाद उसका शरीर हल्क में बदल जाता है वराब बहाँ पर बो हो रहा था जो बूस कभी नहीं चाहता था कि यह ऐसा किसी के भी साथ हो क्योंकि अब जैनिफर वाल्टियर से सी हल्क बन चुकी थी क्योंकि जैनिफर के खून में बूस के खून की बज़े से गामा रेडियेशन के साथ साथ बल्लड मॉटेशन भी हो चुका था जब यह सब हो रहा था तब ही जैनिफर बेहोश हो जाती है इसके बाद जब जैनिफर को होश आता है तो वो human ही होती है लेकिन उसकी हालत काफी खराब हो चुकी थी क्योंकि एक तरफ तो उसका accident हुआ था और दूसरी तरफ वो बेहोश हो गई थी और उस दुरान उसके कपड़े भी बूरी तरह से फट गए थे और उसको काफी चोट भी आई हुई थी जिसके बाद वो मदद मांगने के लिए शेहर की तरफ जाती है शेहर में पहुंसते ही कलब के अंदर किसी का फोन लेकर मदद के लिए किसी को बुलाना चाहती है अब जैसे ही जैनिफर वाश रूम यूज करने जाती है तब ही वहाँ पर काफी सारी लड़कियां आ जाती है और वो जैनिफर को इस हालत में देखकर काफी शुब हो जाती है और उससे पूसती है कि तुहारे ऐसे हालत किसने कर दी और साथ ही साथ बिसब उन लड़कों को कोसने लगती है जो लटकियों के साथ कुछ गलत भीःव करती है उन्हें ऐसा रगडा था कि जिनिफर की इस हृले के पीछे उन्हें गंदे लड़कों का हाथ है और साथी वो लड़कियां काफी हैलफुल होती है जो जिनिफर को काफी अच्छे से तियार कर देती है इसके बाद जैनिफर कलब से बाहर आ जाती है और वो अभी भी फोन करके किसी से मलद मांगना चाहती है लेकिन इसी दूरान उस कलब से कुछ लड़के बाहर निकल कर आते है और वो जैनिफर के साथ बत्तेमीजी करने लगते है उसे गलत गलत तरीके से बोलने लगते है जैसे हाई आइकम कहा जा रही हो लेकिन इन सब बातों को इग्नूर करके जेनिफर आगे बढ़ने लगती है जब इस बत्यमीजी की हदपार हो जाती है तब उसे इन बातों पर काफ़ी गुस्सा आ रहा होता है और वो गुस्से में चिलाने लगती है गुस्से की बज़े से जैनिफर हलक में बलन जाती है जैनिफर की हालत को देखकर उन लड़कों की हालत पतली हो जाती है लेकिन तब ही बहाँ पर ब्रूस बेनर पहुँच जाता है जैनिफर ब्रूस से पूछती है कि आकर मेरे साथ ये सब हो क्या रहा है जब भी मुझे गुस्सा आता है तो मैं हलक में कैसे बन जाती हूँ अब ये डॉक्टर हलक को उसे बताता है कि जब हमारा एक्सिडेंट हुआ था तब गल्टी से मेरा खून तुम्हारे खून के साथ मिक्स हो गया था और म्यूटेशन के कारण तुम्हें एक हलक बन चुकी हूँ ये सुनकर जैनिफर काफी शॉप्ड हो जाती है और बैस सोचती है कि क्या मेरी कोई नादमर लाइफ नहीं रहे जाएगी खुद को कंट्रोल करना सीखना होगा ये बास उनकर जैनिफर ब्रूस से पूर्टी है कि आके मुझे ये सब सीखने में कितना समय लगेगा तो ब्रूस उसे बताता है कि यही कोई 10 से 12 साल जैनिफर ये सुनकर काफी परिशान हो जाती है क्योंकि वो इस गंद आयलेंड पर नहीं रहना चाहती लेकिन उसके पास कोई दूसरा उप्शन नहीं बसता है क्योंकि उसे खुद को कंट्रोल तो करना ही होगा इसलिए ब्रूस के दुआरा जैनिफर की ट्रेनिंग शुरू हो जाती है शुरूआत में ये ट्रेनिंग जैनिफर के लिए काफी टव होती है लेकिन ब्रूस कभी तो जैनिफर को आधिरात में जगा देता है और उसे एक्सराइज करने के लिए बोलता है लेकिन ब्रूस ट्रेनिंग कराते हुए जैनिफर ने एक बात नोटिस करता है कि जैनिफर बूस बैनर के माइन से खुद को कॉडिनेट कर पा रही है और साथ ही बहुत ही अच्छे से अपने बॉडी को कंट्रोल करने का एक रिस्पॉंस दिखा रही है जो कि बूस के केस में नहीं था बूस जो हल्क बना था तब उसके पास को कंट्रोल करने के लिए ये दोनों जिमनास भी करने लग जाते है और साथ ही योग भी ये सब चीजे जैनिफर बहुत जल्दी सीख जाती है और देखते ही देखते कुछ दिनों में जैनिफर बूस से ज्यादा ताकत बर भी बन जाती है ये देकर ब्रूस को जेनिफर से थोड़ी सी जलन फील होने लगती है क्योंकि ब्रूस को ये सब सीखने में बहुत लंबा समय लगा था लेकिन जेनिफर उन सब कावों को बहुत ही कम समय में पूरा कर रही थी इसी दुरान ब्रूस जेनिफर से कहता है कि एक हल्क बनने के जितने नुकसान है उतने ज्यादा फाइदे भी है आओ मैं तुम्हें इंसा फाइदे के बारे में बताता हूँ इसके बार ब्रूस जेनिफर को अपने आईलेंड पर बने कलब के अंदर लेका जाता है और बहाँ पर जाकर ये दोनों खूब ज्यादा ड्रिंक करते है अब जैसे ही नेक्स सुबा होती है जेनिफर अपने इंसानी शरीमे होती है जिसकी वज़े से उस शराब कासर उसके उपर होने लगता है और उसके सर में काफी दर्द होने लगता है इस हैंगोवर को उतारने के लिए ब्रूस उसे यूगा करने के लिए कहता है लेकिन जेनिफर ये सब करके काफी परिशान हो चुकी होती है इस बात पर जेनिफर उसके सामने खुद को पहले तो हल्क बनाती है और फिर खुद को एक नॉर्बल इंसान बना देती है लेकिन ब्रूस को अभी भी बिश्वास नहीं हो रहा होता कि सब कुछ ठीक हो रहा है इसी दुरान इन दोनों के बीच में काफी बहस होने लगती है बहस इतनी बढ़ जाती है कि अब ये दोनों एक दूसरे को अपनी अपनी ताकत दिखाने लगती है पर भी ब्रूस अपनी ताकत ताजोर दिखा कर जैनिफर को बहुत दूर फेक देता है और दूसरी तरफ जैनिफर भी Bruce को अपनी चुपी हुई टाकत दिखा रही होती है और इस स्रीज में ये सीन काफी खुबसूरत दिखाई देता है जहां पर एक ओर तो हल्क है और दूसरी तरफ सी हल्क जो एक दूसरे से लडाई कर रही होती है और अपनी ताकत का प्रदर्शन कर रही होती है इस लड़ाई का निशकर्स ये निकलता है कि अब Bruce को Jennifer पर बिश्वास हो जाता है कि वो अपने आपको कंट्रोल कर सकती है और वो बिना किसी कारण हल्क बंतर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगी इसके बाद Bruce Jennifer को उस आइलेंड से बापस भीज देता है और ये मूगी फिर वहीं पर शुरू हो जाती है जहां से Jennifer अपनी कहाने बता रही थी और इस दोरान Jennifer पोर्ट में होती है तब ही नहीं पर एक सूपर विलेंड पहुंच जाती है तब तक उसे खुद को कंट्रोल में रखना है लेकिन कुछ दिरबाद सूपर विलेंड और भी ज्यादा परिशान करने लगती है और स्तिती आउट ओफ कंट्रोल हो जाती है जिसकी बज़े से Jennifer खुद को उसी हल्क में चेंज कर लेती है और उस सूपर विलेंड को बुरी तरह से हरा देती है और ये बात पूरे शेहर में मेडिया के जरीए आग की तरह फैल जाती है कि अब हम लोगों के बीच एक और हल्क आ चुकी है और इसी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है